दोस्तों, HINDI KI BINDI channel में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mp assistant professor में यूनिट फोर की, जिसके अंतर्गत मैं सब आप सभी को रामचरितमानस जो है मैं करवा रही हूँ। तो आज इसमें अयोध्या कांड का अंतिम टॉपिक श्री राम भरत संवाद, पादुका प्रदान और भरत जी की विदाई, यानी कि देखिए श्री राम और भरत का जो संवाद है वो वाला टॉपिक हो चुका है। जब भरत जी श्री राम से मिलने आते हैं तो वहाँ जो उन दोनों के बीच वार्तालाप होता है तो उसका टॉपिक अलग है। यहाँ पर जो ये श्री राम और भरत का संवाद है वो उनके विदाई के समय का है। तो यहाँ हमको ये टॉपिक पढ़ना है कि वो पादुका लेकर भरत जी की जब विदाई होती है तो ये जो आपका अंतिम टॉपिक है अयोध्या कांड का वो मैं पढ़ने जा रही हूँ। तो क्या-क्या टॉपिक है ज़रूर देखिएगा और प्रीवियस वीडियो की लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके अलावा जो है प्लेलिस्ट भी तैयार है तो वहाँ से भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो रामचरितमानस नाम से ही एक प्लेलिस्ट तैयार की गई है, इसके अलावा यूनिट फोर नाम से भी तैयार करी गई है। तो दो प्लेलिस्ट जो है तैयार की गई है, तो आप दोनों में से किसी एक में भी जाके रामचरितमानस को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। भोर नहाई सबुर जुरा समाजू, भरत भूमि सुर तेरे तो राजू, भल दिन आज जानी मन माही, राम कृपालु कहत सुख चाही। तो है यहाँ जो है आपने पढ़ा कि देखिए इससे पहले जो टॉपिक था वो था कि जो भरत जी है वो चित्रकूट भ्रमण के लिए गए थे और वहाँ से वो वापस आते हैं और श्री राम के पास रहते हुए जो है पाँच दिन जो है बीत जाते हैं। तो इसके बाद भोर नहाई सबु जुरा समाजू कि सवेरे यानी कि छठवें दिन सभी समाज जो है, सभी लोग जो है स्नान करके भरत जी भूमिसुर जो है वो जनक जी को कहा है, तेरे हेतु यानी कि तेरहुत जो है वो ब्राह्मणों के लिए कहा गया है, और राजू यानी कि जो सारा समाज था, जो और लोग थे, सभी समाज जो है स्नान करके सभी वहाँ इकट्ठे हो गए, जुट गए, इकट्ठे आ गए। भल दिन आजु जानी मन माही, आज सबको विदा करने के लिए जो दिन था वो भला दिन यानी कि अच्छा दिन है। राम कृपालु कहत सक चाही, यह मन में जानकर राम जी जो है ये कहने में सकुचा रहे हैं कि किस प्रकार जो है सबको ये कहे कि आज अच्छा दिन है, आप सभी जो है यहाँ से विदा लें। तो आगे कहते हैं, गुर नृप भरत सभा अवलोकी, सकुचई राम फिरी वन फिरी अवनी बिलोकी, सील सराही सभा सब सोची, कहूँ न राम सम स्वामी संकोची। तो कहते हैं कि गुरु नृप भरत सभा अवलोकी, कि राम जी ने गुरु वशिष्ठ जी, नृप यानी कि राजा जनक जी, भरत जी और सभी सभी जितने सभागण हैं उनकी ओर उन्होंने देखा। सकुची राम फिरी अवनि बिलोकी, और फिर अवनी यानी कि धरती, तो सभी की ओर देखने के बाद फिर सकुचा कर अपनी जो नज़र है वो धरती की तरफ उन्होंने फेर लिया, वहाँ वो धरती की तरफ ताकने लगे। सीर सराही सभा सब सोची, सभा जो है, जो भी सभा में मौजूद थे सब उनके शील स्वभाव की सराहना करने लगे और सोचने लगे। कहूँ ना राम सम स्वामी संकोची, कि कहीं भी इस जगत में श्री राम के समान संकोची स्वभाव का स्वामी नहीं है। आगे है, भरत सुजान राम रुख देखी, उठी सप्रेम धीर धरि धीर विशेषी, करी दंडवत कहत कर जोरी, राखी नाथ सकल रुचि मोरी। तो कहते हैं कि भरत सुजान राम रुख देखी, कि सुजान भरत जी ने जो है श्री राम जी का रुख देख कर, रुख देखा, उनका जो है बर्ताव, रुख यानी अब उनका जो है बर्ताव देखा। उठी सप्रेम धरि धीर विशेषी, और प्रेम पूर्वक उठकर और धारण धीर जो है धर कर, करी दंडवत कहत कर जोरी, और हाथ जोड़कर दंडवत करके कहने लगे, राखी नाथ सकल रुचि मोरी, कि आपने जो है मेरी सभी रुचियाँ रखी है, मेरी सभी बात जो थी मेरे मन में वो सभी बात जो है आपने रखी है। मोहि लगी सहेउ सबही संतापु, बहुत भांति दुखु पावा आपु, अब गोसाई मोहि देउ रजाई, सेवउ अवध अवधि भरि जाई। तो कहते हैं कि मोहि लगी सहेउ सबही संतापु, कि मेरे लिए यानी भरत जी के लिए सब लोगों ने जो है यहाँ संताप सहा है, यानी कि जो अपने राजसी जो सुख थे उनको छोड़ के ये वनों जंगलों का जो दुख है वो सभी लोगों ने मेरे साथ सहा है। बहुत भांति दुख पावु पावा आपू, और सभी आप सभी ने जो है बहुत प्रकार से दुख जो है यहाँ पाया है। अब गोसाई मोहि देव रजाई, कि हे स्वामी यानी हे श्री राम जी आप मुझे अब आज्ञा दे, सेवो अवध अवधि भरी जाई, मैं अवध जाकर यानी कि जो अवध है वहाँ जाकर, अयोध्या जाकर अब चौदह वर्षों तक जो है वहाँ पे सेवा करूँ, वहाँ जो है सबकी सेवा करूँ।
आगे जेहि उपाय पुनि पाय जनु देख दीन दयाल, सो सिख देई अवधि लगी कोसल पाल कृपाल। कि हे दीन दयाल, जेहि उपाय पुनि पाए जनु देखी, कि जिस उपाय से यह दास फिर चरणों का जो है आपके चरणों का दर्शन करे, सो सिख देई अवधि लगी कोसल पाल कृपाल। कि हे कौशलधीश यानी कौशल के राजा, हे कृपालु, तो अब ये जो कुछ क्षण बचे हैं, अवधि भर जो हमारे पास समय है, उसमें मुझे कुछ ऐसी ही जो है आप शिक्षा दीजिए। पुरजन परिजन प्रजा गोसाई, सब सुचि सरस स्नेह सगाई, राउर बदि भल भव दुख कदाहु, प्रभु बिनु बादी परम पद लाहू। तो कहते हैं कि हे गोसाई, पुरी पर परिजन प्रजा गोसाई, कि हे गोसाई आपके प्रेम और संबंध में जो ये अवधपुर वासी है, सब सुचि सरस स्नेहु सगाई, और ये जो अवधपुर के जो ये वासी हैं पुरजर, ये जो हमारे पूर्वज है, परिजन है, यानी जो हमारे परिजन कुटुंब है, और ये जो सारी प्रजा है, सभी जो है इस पवित्र और रस से यानी आनंद से जो है युक्त है। राउर बदि भल भव दुख काहू दाहू, कि आपके लिए आ, भव दुख यानी कि जन्म मरण के दुख की ज्वाला में जलना भी अच्छा है। यानी ईश्वर के लिए, श्री राम जी के लिए जो ये जन्म मरण के दुख की जो ज्वाला है वो दुख झेलना भी अच्छा है, इसकी ज्वाला में जलना अच्छा है। प्रभु बिनु बादी परम पद लाहू, और प्रभु के बिना मोक्ष का जो लिए लाभ है, ये जो परम पद यानी कि जो मोक्ष है उसका लाभ भी व्यर्थ है, बेकार है। आगे है, स्वामी सुजानु जानी सब ही की, रुचि लालसा रहनी जन की, प्रणत पालु पालहि सब काहू, देऊ दुहु दीसी और निबाहु। तो स्वामी सुजानु जानी सब ही की, हे स्वामी आप जो है सुजान हैं, सभी के हृदय में हैं, रुचि लालसा रहनी जन की, और मुझ सेवक के मन की रुचि लालसा और रहनी जानकर भी प्रणत पाल पाल ही सब काहू, कि हे प्रणत पाल आप सब किसी का पालन करेंगे। देव दुह दीसी और निबाहु, और देव दोनों ओर अंत तक निभाएंगे।
यानी कि आप हर तरीके से जो है सभी ओर देखेंगे, दोनों तरफ जो है ध्यान देंगे। अस मोहि सब विधि भूरि भरोसो, किए विचारु न सोचु सरो सोचु खरोसो। आरती मोर नाथ कर छोहु, दुहु मिल किन्न डेढ़ो हटी मोहु। कि कहते हैं अस मोहि सब विधि भूरि भरोसो, कि मुझे सब प्रकार से ऐसा बहुत भरोसा है। किए विचार न सोचु खरोसे, कि विचार करने पर तिनके बराबर भी यानी कि जरा सा भी मुझे ऐसा कोई सोच नहीं रह जाता, कोई संदेह नहीं रह जाता। आरती मोर नाथ कर छोहू, कि मेरी दीनता और मेरे स्वामी का जो ये स्नेह है, दुह मिल किन्न ढीठ रहटी मोहू, कि दोनों ने मिलकर जो है मुझे ज़बरदस्ती ढीठ बना दिया है। तो अब जो है मुझे किसी प्रकार का कोई संदेह नहीं है, मुझे सब प्रकार से जो है बहुत भरोसा है। तो ये सारी बातें भरत जी कह रहे हैं। यह बड़ दोष दूर करी स्वामी, तजी संकोच सिखई अनुगामी। भरत विनय सुनी सबहि प्रशंसी, खीर नीर विवरण गति हसी। कि यह बड़ दोष दूर करी स्वामी, कि हे स्वामी इस बड़े दोष को जो है दूर करके तजी संकोच सिखाई अनुगामी, कि संकोच त्याग कर मुझ सेवक को भी आप जो है शिक्षा दीजिए, अनुगामी अपना शिक्षा जो है मुझे दीजिए। भरत विनय सुनी सबही प्रशंसी, और भरत जी की विनती सुनकर जितने भी लोग थे वहाँ पे सभा के, सबने उनकी प्रशंसा की। खीर नीर विवरण गति हसी, कि खीर यानी कि जो दूध और जल को मिलाने से जो है खीर बनता है, तो कहते हैं कि जो हंस है उसकी सी गति जो है, हंस क्या करता है, दूध को और पानी को अलग कर देता है। तो ऐसी ही गति जो है यहाँ पर भरत जी ने चली है और इस कारण सबने उनकी प्रशंसा की है। आगे कहते हैं, दीन बंधु सुनी बधु बंधु के वचन दीन छलहीन, देश काल अवसर सरिस बोले प्राम बोले राम प्रवीण। तो कहते हैं कि दीन बंधु और परम चतुर परम चतुर श्री राम जी ने भरत जी के दीन और छलहीन रहित वचन सुनकर, यानी उन्होंने जो ये बात कही है कि मैं ढीठ बन गया हूँ और मुझ में मुझे आशीर्वाद दे, मुझे कुछ शिक्षा दीजिए कि मैं इस संकोच को जो है त्याग सकूँ और आपके द्वारा दी गई शिक्षा पे चल सकूँ। तो ये जो भरत जी की बातें श्री राम ने सुनी तो उन्होंने जो है अपने दीन और छल रहित भाई के वचन सुनकर देश काल और अवसर के, यानी जो उस समय की का समय अवसर था उसके अनुकूल भरत श्री राम जी बोले, तात तुम्हारी मोरी परिजन की, चिंता गुरहि कृप नृपहि घर वन की, माथे पर गुर मुनि मिथिलेसु, हमहि तुमहि सपनेहु न कलेसु। कि तात तुम्हारी मोरी परिजन की, हे तात तुम्हारी मेरी ये संपूर्ण परिवार के चिंता गुरहि नृपहि घर वन की, कि वन की सारी चिंता गुरु वशिष्ठ जी माथे पर गुरु मुनि मिथिलेशु, कि ये जो चिंता है तुम्हें, तुम्हा, तुम्हारी जो तुम्हारी चिंता, मेरी चिंता, परिवार की, घर की, वन की, ये सारी जो चिंताएँ हैं वो सारी चिंताएँ तो गुरु वशिष्ठ जी और महाराज जनक जी को है। हम ही तुम ही सपने हूँ न कलेसी, कि हमारे सिर पर सब गुरु जी ने जो है, मतलब सब गुरुओं का जो है हाथ हमारे ऊपर है, मिथिला पति जनक जी का हाथ हमारे ऊपर है, तो हमें और तुम्हें तो स्वप्न में भी कोई कलेश, कोई दुख नहीं होगा, क्योंकि हमारे ऊपर हमारे बड़ों का आशीर्वाद है। आगे है, मोर तुम्हार परम पुरुषार्थ, स्वार्थ सुजगु धर्म परमारथ, पितु आयुष पालहि दो भाई, लोक वेद भल भूप भलाई। तो कहते हैं कि मोर तुम्हारथ परम परम पुरुषार्थ, कि मेरा और तुम्हारा तो परम पुरुषार्थ, स्वार्थ, सुयश, धर्म और परमार्थ इसी में है। पितु आयुष पाल ही धोई, कि हम दोनों जो है अपने पिता की आज्ञा का पालन करें, कि हम दोनों भाई जो है वो पिता की जो आज्ञा है, पिताजी ने जो वचन दिए है उसकी आज्ञा का पालन पालन करें। लोक बंद भल भूप भलाई, कि राजा की भलाई से ही लोक और वेद दोनों में भला है, कि राजा की भलाई, राजा के लिए जो अच्छा है उसी से तो ये लोक और वेद दोनों में भलाई लिखी हुई है। चलिए आगे, आगे है, गुरु पीतु गुरु पितु मातु स्वामी सिख पाले, चले कुमग पग परही न खाले, अस बिचारी सब सोच बिहाई, पालहु अवध अवधि भरी आ जाई। तो कहते हैं गुरु पिता माता स्वामी सीख पर, कि स्वामी की जो शिक्षा है उसकी आज्ञा का पालन करने से चलेहु कुमग पग पर ही न खाले, कि कुमार्ग पर भी चलने पर पैर गड्ढे पर नहीं पड़ते। यानी कि जो मनुष्य जो व्यक्ति है गुरु की, माता पिता और स्वामी की आज्ञा का पालन करते हैं तो वो अगर गलत रास्ते पर भी चल जाएं तो उनके पैर जो है वो गड्ढे में नहीं पड़ते, यानी वो पतन के रास्ते पे नहीं चलती। अस्य विचारी सब सोच बिहाई, ऐसा विचार कर सब सोच छोड़कर पालहु अवध अवधि भर जाए, कि अवधपुरी में जाकर अवधि भर यानी कि जो समय है चौदह वर्ष का, उसमें उस आज्ञा का तुम पालन करो। आगे है देसु कोसु परिजन परिवारु, गुरपद जरही लाग छरु भारू, तुम मुनि मातु सचिव सिख मानी, पालहु पुहुमि प्रजा रजधानी। तो यहाँ कहते हैं कि देश, कोष यानी कि खजाना, परिजन यानी कुटुंब, परिवार आदि सबकी जिम्मेदारी गुरुपद रज ही लाग छरु भारी की कि इन सब की जो जिम्मेदारी है देश की, खजाने की, कुटुंब और परिवार की, वो तो गुरु के चरणों के धूल में है। तुम मुनि मातु सचिव सिख पाने की, तुम पर तो मुनि वशिष्ठ जी की, माताओं की, मंत्रियों की शिक्षा मानकर, सभी की जो शिक्षाएं हैं वो तुम मानकर पाले हो पुहुमी प्रजा रजधानी, कि तुम जो है इनकी शिक्षा मानकर उसके अनुसार ही पृथ्वी, प्रजा और राजधानी की रक्षा का पालन भर करते रहना, यानी कि ये सब जो तुम्हें आज्ञा दे उसके अनुसार जो है तुम्हें अपना राजधानी जो है, तुम्हें अपनी प्रजा जो है इसकी रक्षा करते रहना है। आगे है मुखिया मुख सो चाहिए, खान पान कहूँ एक, पालई पोसई सकल अंग, तुलसी सहित विवेक। तो यहाँ तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रामचंद्र जी ने कहा है कि मुखिया जो है वो मुख के समान होना चाहिए। खान पान कहूँ एक, जो खाने पीने को तो एक है, यानी कि खाने पीने को तो अकेला है, परंतु पालई पोषई सकल अंग तुलसी सहित विवेक, लेकिन विवेक पूर्वक जो है वो अपने सब अंगों का पालन पोषण करता है। तो तुलसीदास जी यहाँ कहते हैं कि श्री रामचंद्र जी ने कहा है कि मुखिया जो है वो मुख के समान होना चाहिए, जो खाने पीने को तो एक है परंतु विवेकपूर्ण सब अंगों का पालन करता है। यानी कि कहने का अर्थात यही है कि जब हम भोजन ग्रहण करते हैं तो वो केवल एक रास्ता जो उसका है केवल एक मुख है, और जब वो मुख से हम खाना अंदर लेते हैं, भोजन अंदर लेते हैं, तो वो संपूर्ण शरीर के अलग-अलग हिस्सों में उस भोजन का पोषक तत्व जो है हमें मिलता है। तो इसी प्रकार से जो है परिवार के मुखिया को होना चाहिए, जो होता तो अकेला है लेकिन सभी की रक्षा जो है वो करता है।
आगे कहते हैं राजधर्म सरबसु ए सरबसु इतनोई, जिमि मन माह मनोरथ गोई, बंधु प्रबोधु खिन्न बहु भांति, बिनु आधार मन तोष न साथी। तो कहते हैं कि राजधर्म सरबसु इतनोई, कि राजधर्म का जो सार है वो केवल इतना है, जिमि मन माह मनोरथ गोई, कि जैसे मन के छिपे, मन के भीतर कोई जो है मनोरथ छिपा रहता है, इसी प्रकार से जो राजधर्म है उसका भी सार केवल इतना ही है, जैसे मन के भीतर कोई मनोरथ छिपा हो। बंधु प्रबोध किन्न बहुभांति, कि श्री रघुनाथ जी ने अपने भाई भरत को बहुत प्रकार से जो है समझाया। बिनु आधार मन तोसु न साथी, परंतु कोई अवलंबन पाए बिना उनके मन में न संतोष हुआ, यानी कि उनको जो श्री राम जी ने है उनको अलग-अलग उदाहरण, अलग-अलग चीज़ें दे के उनको समझाया, लेकिन भरत जी के मन में ना किसी प्रकार से संतोष और ना शांति उनको मिली। भरत सील गुरु सचिव समाजु, सकुच स्नेह बिबस रघुराजु, प्रभु की करी कृपा पावर दिन्ही, सादर भरत शीस धरि लिन्ही। तो कहते हैं कि भरत सील गुरु सचिव समाजु, कि भरत जी का प्रेम, उनका जो शील व्यवहार था, और उधर गुरु मंत्री और समाज की उपस्थिति देखकर सकुच स्नेह विवश रघुराज, कि श्री राम जी जो है, रघुनाथ जी जो है, वो संकोच और स्नेह के वशीभूत जो है वो हो गए, स्नेह के विवश में आ गए। प्रभु करी कृपा पावरे दिन्ही, और आखिर जो है उन्होंने अपनी जो दो खड़ाऊं हैं वो दे दी। सादर भरत शीस धरि लीनी, और भरत जी ने जो है उसे आदर सहित जो है अपने सिर पर धारण कर लिया। चरण पी-, पीठ करुणा निधान के जुग जनु जुग जामिक प्रजा पान के, संपुट भरत स्नेह रतन के, आखर जुग जनु जीव जतन के। तो कहते हैं कि चरण पीठ करुणा निधान के, करुणा निधान श्री राम जी के दोनों खड़ाऊं प्रजा की रक्षा के जो है जनुजुग जामिक प्रजा प्राण की, ये जो, अ, खड़ाऊं है वो, अ, चरण पीठ जो है यहाँ खड़ाऊं को कहा गया है कि उनके जो ये खड़ाऊं हैं वो प्रजा के प्राणों की रक्षा के लिए दो, दो पहरेदार के समान हैं।
संपुट भरत स्नेह रतन के, और भरत जी के प्रेम रूपी रतन के लिए मानो ये डिब्बा है। आखर जुग जनु जीव रतन के, और जीव के लिए साधन के लिए मानो राम नाम के ये दो अक्षर है। तो यहाँ देख सकते हैं इन पदों में अगर प्रश्नों का मैं विवरण दूं कि इसमें क्या प्रश्न पूछा जाएगा, तो देखिए यहाँ जो खड़ा है उसकी जो व्याख्या जो है अलग-अलग शब्दों में की गई है। पहली जो है बताई गई कि ये दो पहरेदार के समान है, और फिर भरत जी के प्रेम रूपी रतन के लिए मानो डिब्बा है, और जीव साधन के लिए जो है राम नाम की ये दो अक्षर है। तो अलग-अलग जो है नाम इसको दिया गया। आगे है कुल कपाट कर कुशल करम के, बिमल नयन सेवा सुधर्म के, भरत मुनि मुदित अवलंब लहेते, अस सुख जस सिय राम रहे थे। तो कहते हैं कुल कपाट कर कुशल करम के, कि रघुकुल की रक्षा के लिए ये दो किवाड़ हैं, यानी कि जो खड़ाव है वो दो किवाड़ के समान है, कपाट यानी कि दरवाजे के समान है। बिमल नयन सेवा सुधर्म के, और कुशल कर्म करने के लिए ये दो हाथों की, यानी कि अच्छे काम श्रेष्ठ काम करने के लिए ये दो हाथों के समान है। भरत मुदित अवलंब लहेते, और भरत जी जो है इसके मिल जाने से बहुत आनंदित है। विमल नयन सेवा सुख धर्म के, और ये जो है आ, सेवा श्रेष्ठ करने के लिए सुझाने के लिए निर्मल नेत्र है। तो यहाँ देख सकते हैं कि दो किवाड़ कहा गया है, फिर दो हाथ के भांति सहायक कहा गया है, और फिर इसके बाद निर्मल नेत्र जो कि रास्ता सुझाने का काम करते हैं। ये सारी चीज़ें कही गई है। अस सुख जस जिए राम रहे थे, उन्हें ऐसा ही सुख हुआ जैसे श्री राम सीता जी के रहने से यहाँ होता है। यानी कि भरत जी को जब वो खड़ाऊ मिल गया तो वो इस प्रकार से आनंदित हो गए जैसे सीता राम जी स्वयं उनके साथ रहते हुए उन्हें जो सुख प्राप्त होता है ऐसा ही उनको मिला। मांगो विदा प्रणाम करी राम लिए उरलाई, लोग उचाटे अमरपति कुटिल कुअवसर पाई। तो मांगे विदा कि भरत जी ने जो है प्रणाम करके उनसे विदा मांगी, राम लिए उरलाई, और तब हृदय से जो है श्री राम जी ने जो है उनको लगा लिया, उनको अपने गले से लगा लिया। लोग उचाटे अमरपति कुटिल कुअवसर आए, और इधर कुटिल इंद्र ने बुरा मौका पाकर लोगों का उच्चाटन कर दिया।
सो कुचाली सब कह भई नीकी, अवधि आस सम जीवन जी की। नतरु लखन सिय राम वियोगा, हा हरि मरत सब लोग कुरोगा। सो कुचाली सब कह भई नीकी, वह कुचाल भी जो इंद्र ने किया वो भी सबके लिए हितकर ही बन गई, सबके लिए जो है भलाई का ही जो है उस कुचाल ने किया। अवधि आस सम जीवन जी की, अवधि की आशा के समान ही वह जीवन के लिए जो है, जैसे समय जो सब सोच रहे थे कि चौदह वर्षों का, वह भी एक जो आशा थी लोगों की, वहाँ पे वो भी संजीवनी का उसने काम किया। नतरु लखन सिय राम वियोगा, नहीं तो लक्ष्मण जी, सीता जी और श्री राम जी के वियोग रूपी बुरे रोग से सब लोग घबरा कर मर ही जाते। हर ही कि सबको जब ये पता चलता कि ये लोग नहीं आए हैं, श्री राम जी, लक्ष्मण जी और सीता जी, तो सब जो है बुरे तरह से जो है परेशान हो जाते उनके वियोग में और मर ही जाते। लेकिन ये जो कुचाल उसने चल दी इंद्र ने, तो इसके कारण लोगों का भला ही हुआ। राम कृपा अब रेब सुधारी, विबधु विबुध धारी भई गुनद गुहारी, भेटत भुज भरी भाई भरत सो, राम प्रेम रसु ना कहीं न परत सो। तो कहते हैं कि श्री राम जी की कृपा ने जो है, राम कृपा अवरेब सुधारी, कि श्री राम जी की कृपा कर दी, उससे सारी उलझन ही सुधर गई। विबुध धारी भई गुनद गुहारी, और देवताओं की जो सेना जो उनको लूटने आई थी वो भी उनके लिए गुनद यानी कि गुणकारी ही सिद्ध हुई और रक्षक उनकी बन गई। भेटत भुज भरी भाई भरत सो, और श्री राम जी की भुजाओं में भर कर, यानी श्री राम जी ने जो भरत को गले में से लगाया था, भरत जी उनसे मिल रहे थे, गले से लगे हुए थे भाई के। राम प्रेम रसुना कहीं न परत सो, कि श्री राम जी के प्रेम का वह आनंद यहाँ पर कहते ही बनता है। तो यहाँ पर आप भी इस आ, को जब चित्र जो है आपके मस्तिष्क में कुछ ऐसा आनंदित आएगा कि भरत जी ने जो है को श्री राम जी ने जो है गले लगा रखा है, तो कितना वाकई वो आनंदित समय रहा होगा, इसका वर्णन जो है, व्याख्यान जो है नहीं किया जा सकता। आगे है तन मन बचन उमंग अनुरागा, धीर धुरंधर धीरज त्यागा, बारिच लोचन मोचत बारी, देखी दशासुर सभा दुखारी। तन मन बचन उमंग अनुरागा, कि तन मन और वचन तीनों में जो है प्रेम का अनुराग जो है उमड़ गया। धीर धुरंधर धीरज त्यागा, कि धीरज की जो धुरी है, कि श्री राम जी जो धीरज की धुरी है, उनका भी धीरज यहाँ पर ख़त्म हो गया, उन्होंने भी जो है अपना धीरज त्याग दिया। कुछ इस प्रकार का प्रेम जो है उमड़ गया कि वो उन्होंने अपना धीरज जो है खो दिया। बारिज लोचन मोचित बारी, यानी कि वे जो उनकी जो आंखें हैं कमल के समान जो उनके नेत्र हैं उसमें आंसुओं की धारा बहने लगी। देखी दशा सुर सभा दुखारी, और उनकी यह दे दशा देखकर जो देवताओं की सभा जो वहाँ एकत्रित थी सब दुखी हो गए। मुनिगण गुण गुर धूर धीर जनक से, ज्ञान अनल मन कसे कनक से, जे बिरंच निर्लेप उपाय, पदुम पत्र जिमि जग जल लाए जाए। तो कहते हैं कि मुनिगण गुरु वशिष्ठ जी और राजा जनक जी तरीके से जो धीर, धीर धुरंधर थे, ज्ञान अनल मन कसे कनक से, जो अपने मन में ज्ञान की अग्नि में सोने के समान जो है इस बात को कस चुके थे, जो जे बिरचिल निर्लेप उपाय, जिनको ब्रह्मा जी ने निर्लेप ही रचा था, पद्म पत्र जिमि जग जल जाए, और जो कमल के पत्ते की तरह ही पैदा हुए, यानी कोमल, इतने कोमल जो है वो पैदा हुए। तेउ बिलोकी रघुबर भरत प्रीति अनूप अपार, भय मगन मन तन बचन सहित विराग विचार। तो कहते हैं कि तेउ बिलोकी रघुबर भरत प्रीति अनूप अपार, कि वे भी श्री राम जी और भरत जी के उपमा रहित अपार प्रेम को देखकर भय मगन मन तन बचन सहित विराग विचार, कि उनके जो इस उपमा रहित अपार प्रेम को देखकर जो वैराग्य और विवेक सहित उनके तन मन वचन जो है सभी के उस प्रेम में मगन हो गए। यानी कि जितने हम कह सकते हैं जितने सभा में मौजूद थे गुरु जी जनक जी, सभी की यहाँ बात की गई है कि वो श्री राम और भरत जी का जो प्रेम था वहाँ पे उसको देखकर सभी उस प्रेम के रस में डूब गए। आगे कहते हैं जहाँ जनक गुर गति मति भोरी, प्राकृत प्रीति कहत बड़ी खोरी, बरनत रघुबर भरत वियोगु, सुनी कठोर कभी जानहि लोगु। तो कहते हैं कि जहाँ जनक गुरु गतिमति भोरी, कि जहाँ गुरु और वशिष्ठ जी और जनक जी की गति भी मति भी, यानी कि जो उनकी बुद्धि की गति भी कुंठित हो गई, प्राकृत प्रीति कहते बड़ी खोरी, उस दिव्य प्रेम को जो उन्होंने वहाँ देखा, कि उस दिव्य प्रेम को लौकिक कहने में बड़ा दोष है, यानी उस प्रेम को लौकिक नहीं कह सकते जिस प्रकार का प्रेम जो है वहाँ उन्होंने देखा। बरनत रघुबर भरत वियोग, कि श्री राम और भरत का वियोग वर्णन जो है, सुनी कठोर कवि जाना ही लोगू, कि लोग कवि को कठोर हृदय ही समझेंगे। यानी यहाँ पर एक तुलसीदास जी कहते हैं कि तुलसीदास जी ने जो ये भरत और राम जी के जो वियोग का वर्णन किया है कुछ इस प्रकार से, तो इस वर्णन को जब उन्होंने लिखा होगा तो उनको जब ये लोग पढ़ेंगे, अन्य लोग पढ़ेंगे, तो वो कवि हृदय को कठोर ही कहेंगे कि वो इस प्रकार का वर्णन कर पाए, क्योंकि उनके इस प्रेम को देखकर जनक जी और गुरु वशिष्ठ जी की बुद्धि भी कुंठित तो हो गई। आगे कहते हैं, सो सकोच रसु अकथ सुबानी, समऊ सनेहु सुमिरी सकुचानी, भेटु भरत रघुबर समुझाए, पुनि रिपुवद वनु हरसि हिय लाए। तो कि वह संकोच जो सकोच यानी कि संकोच रस जो है वो अकथनीय है, उसको कोई भी बता नहीं सकता। समहु सनेहु सुमिरी सकुचानी, कि कवि की जो सुंदर वाणी है उस समय उनका स्मरण करने, उनके प्रेम का जो वर्णन करने में जो है वो भी सकुचा गई, यानी कि ऐसा प्रेम का वर्णन कवि के द्वारा भी नहीं किया जा सकता। भेंट भरत रघुवर समझाए, कि भरत जी को भेंट कर श्री रघुनाथ जी ने फिर उनको समझाया। पुनि रिपुदवन हर्षि उर हर्षि ही लाए, फिर हर्षित होकर शत्रुघ्न जी को उन्होंने हृदय से लगा लिया। तो सबसे पहले तो वो भरत जी को उन्होंने अपने हृदय से लगा लिया और अश्रुधारा जो है अपनी धीरज जो है वो रोक नहीं पाए और अश्रु उनके नेत्रों से जो है बहने लगा। फिर यहाँ पे इसका वर्णन जो है कवि के द्वारा भी करने में संकोच अनुभव हो रहा है। तो इसके बाद जो है भरत जी से मिलने के बाद श्री राम जी ने उनको समझाया और इसके बाद उन्होंने शत्रुघ्न जी को गले से लगा लिया। सेवक सचिव भरत रुख पाई, निज निज काज लगे सब जाई, सुनी दारुण दुख दुहु समाजा, लगे चलन के साजन साजा। कि सेवक मंत्री भरत जी का रुख पाकर निज निज काज लगे सब जाई, कि सब जो है अपने अपने काम में जाने लगे। सुनि दारुण दुख दुहु समाजा, और यह सुनकर दोनों समाजों में बहुत ही दुख छा गया। लगे चलन के साजन साजा, और वे सब जो है चलने की तैयारियां करने लगे।
प्रभु पद पदुम बंदी दो भाई, चले शीस धरि राम रजाई, मुनि तापस बन देव निहोरी, सब सनमानी बिहोर बहोरी बहोरी। तो कहते हैं कि प्रभु पद पदुम बंदी दो भाई, कि प्रभु के चरण कमलों की वंदना करके और श्री राम की आज्ञा पाकर चले शीस धरि राम रजाई, कि आ, कि प्रभु के चरण कमलों की वंदना करके और श्री राम जी की आज्ञा पा के दोनों भाई यानी कि भरत शत्रुघ्न जो दोनों भाई हैं वो वहाँ से चल पड़े, उनको प्रणाम करके उनकी आज्ञा को सिर पे रख के। मुनि तापस बन देव निहोरी, मुनि तपस्वी और वन देवता सब सम्मानी बहोरी, सबका बार बार सम्मान करके उनसे विनती की। लखन ही भेंट प्रणाम करी, सिर धरी सिय पद धूरी, चले सप्रेम आशीष सुनी, सकल सुमंगल मोरी। फिर उसके बाद जो है लक्ष्मण जी को भेंट करके और उनको प्रणाम करके सीता जी के चरणों की धूल को प्रणाम कर सिर पर धारण करके, यानी कि जो धूल है पद धूरी यानी कि उनके चरणों की धूल को सिर पर धारण करके और फिर चले सप्रेम आशीष सुनी सकल सुमंगल मोरी, समस्त मंगल के मूल आशीर्वाद सुनकर वे प्रेम सहित जो है यानी सबने उनको आशीष दिया और सबके आशीष लेकर वे वहाँ से प्रेम सहित चल पड़े। सानुज राम नृपहि सिर नाई, किन्हीं बहुत विधि विनय बढ़ाई, देव दया बस बड़ दुई दुख पायु, सहित समाज कानन ही आयु। कि सानुज राम नृपहि सिर नाई, कि छोटे भाई लक्ष्मण जी समेत श्री राम जी ने नृपहि सिर नाई, कि राजा जनक जी को सिर निभा कर किन्नी बहुत विधि विनय बढ़ाई और उनकी सब प्रकार से विनती और बड़ाई करके कहा, देव दया बस बड़ दुख पायो, कि हे देव दयावश आपने जो है बहुत दुख पाया है। सहित समाज कानन ही आयो, आप अपने समाज सहित जो है यहाँ वन में आए। पुर पगु धारे उदयी असीसा, किन्न कर धीर धरी गवनो महिषा, मुनि महिदेव साधु सन्माने, विदा किए हरि हर सम जाने। कि पुर पगु धारे उदयी असीसा, कि अब आशीर्वाद देकर अपने नगर को जो है आप पधारिए। किन्न धीर धरी गवनु महिषा, यह सुनकर राजा जनक जी, जी ने धीर धर कर गमन किया, यानी वहाँ से चल पड़े। मुनि महिदेव साधु सम्मान, फिर श्री राम जी ने मुनि, ब्राह्मण और सभी साधुओं का सम्मान करके विदा किए हरि हर सम्माने, और उनको सम्मान पूर्वक जो है सबको उन्होंने वहाँ से विदा किया। सासु समीप गए दो भाई, फिरे बंदी पग आशीष पाई। कौशिक बामदेव जाम्बाली, पुरजन परिजन सचिव सुवाली। उसके बाद <coughs> श्री राम और लक्ष्मण दोनों भाई सासू समीप यानी कि अपनी सास सुनैना जी के पास गए, फिर बंदी पग आशीष पाई और उनके चरणों की वंदना करके आशीर्वाद पाकर वे लौट आए। कौशिक वामदेव, फिर उन्होंने विश्वामित्र, वामदेव और जाबाली सबको, जितने पुरजन यानी कुटुंबी थे, परिजन, नगर निवासी और मंत्री थे, सबका उन्होंने वहाँ पे आशीष लिया, सबको विदा किया। जथा जोगु करी विनय प्रणामा, विदा किए सब सानुज रामा। नारी पुरुष लघु मध्य बड़े रे, सब सन्मानी कृपा निधि फेरे। सबको छोटे भाई लक्ष्मण सहित श्री राम जी ने प्रणाम और विनय करके सबको जो है वहाँ से विदा किया। नारी पुरुष लघु मध्य बड़े कि कृपा निधान श्री राम जी ने छोटे मझले बड़े सभी प्रकार के स्त्री पुरुष जो भी वहाँ थे सभी को सम्मान करके उन्होंने वहाँ से लौटाया। भरत मातुपद बंदी प्रभु, सुचि स्नेह मिली भेंट, विदा किन्ह सजी पाल की, सकुच सोच मद सब बेट। कहते हैं कि भरत जी ने उसके बाद भरत जी की माता श्री राम जी ने उसके बाद सबको भेजने के बाद माताओं के पास गए और केकई के चरणों की वंदना करके प्रभु श्री राम जी ने निश्चल प्रेम के साथ उनसे भेंट किया। विदा किन्ह सजी पाल की और उनकी आ, और सारे संकोच और सोच को मिटाकर जो है उनकी पालकी सजाकर उन्होंने केकई माता को फिर वहाँ से विदा किया। परिजन मातु पितहि मिली सीता, फिरी प्राणप्रिय प्रेम पुनीता, करे प्रणाम भेटी सब सासू, प्रीति कहत कभी हिये न हुलासु। उसके बाद प्राण प्रिय पति की श्री रामचंद्र जी के साथ सीता जी जो है परिजन मातु पितहि मिली सीता कि परिजन जो उनके परिवार वाले थे, जो नैहर के उनके कुटुंबी थे, लोग थे, उनके माता पिता से थे, सबसे मिलकर सीता जी जो है लौट आई। फिर प्राण प्रिय प्रेम पुरीता, सबको प्रणाम करके सीता जी उनसे मिलकर लौट आई। करी प्रणाम भेटी सब सासू, उसके बाद उन्होंने सभी सासों को, उनकी जो सास थी कौशल्या, सुमित्रा के, के सबको उन्होंने प्रणाम किया। उनसे प्रीति कहत कभी हिये ना हिलासु, सबसे गले मिलकर उनको सबको प्रणाम किया और उनका प्रेम का वर्णन करने के लिए कवि के हृदय में कोई उत्साह नहीं होता कि उनका प्रेम का वर्णन वो किस प्रकार से करे। सुनि सिख अभिमत आशीष पाई, रही शीस दुई प्रीति समाई। रघुपति पटु पालकी मंगाई, करी प्रबोध सब मातु चढ़ाई। सुनि सीख अभिमत आशीष पाई, उनकी शिक्षा सुनकर और मनचाहा आशीर्वाद पाकर रही सीए दुहु प्रीति समाई। सीता जी सासू तथा माता पिता दोनों की प्रीति में समाई रही, यानी कि सबकी बात में वो मगन रही। रघुपति पटु पालकी मंगाई, तब श्री राम जी ने जो है सुंदर सुंदर पालिका पालकी जो है मंगाई। करी प्रबोध सब मातु चढ़ाई, और सभी माता को जो है उनमें उन्होंने चढ़ाया। बार बार हिल मिली दुह भाई, सम स्नेह जननी जननी पहुँचाई। साजे बाजे गज बाहन नाना, भरत भूप दल किन्न पयाना। कि दोनों भाइयों ने जो है माताओं से सप्रेम बार बार मिलजुल कर उनको जो है पहुँचाया। साज बाज गज बाहन नाना, कि इस जितने वो साज बाज के सामान थे, घोड़े हाथी सभी प्रकार के दल थे, सवारियाँ थी, उनको भरत जी ने राजा जनक जी के दलों को जो है उनके हाथी घोड़े जितने सवारियाँ थे सब सहित उनको सजा कर वहाँ से प्रस्थान किया। हृदय राम सिय लखन समेता, चले जाहि सब लोक अचेता। बसह बाजी गज पशु ही हारे, चले जाहि पर बस मन मारे। कि हृदय राम सिय लखन समेता, कि सीता लक्ष्मण जी और राम जी ने सबको हृदय में रख कर, यानी इनको जो है अपने हृदय में रख कर चले जाहि सब लोक अचेता, सभी लोग जो है इन तीनों को अपने हृदय में रख कर बेसुध चले जा रहे हैं। बसह बाजी गज पशु ही हो रखी, बैल घोड़े हाथी पशु जितने भी थे सब हारे हुए अवस्था में हारे मन से जो है वो चले जा रहे, जैसे दूसरे किसी के वश में होकर वो चले जा रहे हैं। गुरु गु, गुरु गुण तिये पद बंदी प्रभु सीता लखन समेत, फिरे हरस विस्मय सहित आए परन केत। कि गुरु वशिष्ठ जी और गुरु पत्नी यानी कि अरुंधति जी के चरणों की वंदना करके सीता जी और लक्ष्मण जी सहित श्री राम जी हर्ष और विषाद के साथ, यानी कि परिवार के साथ मिलने की खुशी और उनसे बिछड़ने का दुख, तो हर्ष और विषाद के साथ अपनी कुटिया में वो लोग लौट आए। विदा किन्न सन्मान निषादु, चले हृदय बड़ बिरह बिसाधु, कोल किरात भिल बनचारी, फेरे फिरे जोहारी जोहारी। तो कहते हैं कि फिर उन्होंने सम्मान के साथ निषाद राज को वहाँ से विदा किया। वह चला तो सही, किंतु उसके हृदय में जो है, यानी निषाद राज वहाँ से चले तो सही, किंतु इनके हृदय में जो है बहुत ही बड़ा विषाद था। कोल किरात भिल्ल बनचारी, फिर श्री राम जी ने कोल, किरात, भील जो भी वनवासी थे उन सभी को वहाँ से लौटाया और वे सब जो है श्री राम जी की वंदना करके वहाँ से लौटे। प्रभु सिय लखन बैठी बट छाही, प्रिय परिजन वियोग बिल खाही, भरत सनेह सुभाव सुभानी, प्रिय अनुज सन कहत बखानी। उसके बाद प्रभु श्री राम जी, सीता जी और लक्ष्मण जी जो है बट यानी कि बरगद के पेड़ के नीचे जो है बैठकर अपने जो उनके प्रियजन हैं, परिजन थे, परिवार वाले थे, उनके वियोग में वो दुखी हो रहे थे। इसके बाद भरत स्नेह स्वभाव सुभानी, भरत जी के स्नेह स्वभाव और सुंदर वाणी का वो बखान कर रहे थे। यानी श्री राम जी जो है अपने भाई के प्रेम का बखान प्रिय अनुज सन प्रिया यानी कि जो उनकी पत्नी सीता जी हैं और छोटे भाई लक्ष्मण जी को वो भरत जी के प्रेम के बारे में वर्णन करने लगे। प्रीति प्रतीति बचन मन मन करनी, श्रीमुख राम प्रेम बसवर्णी, तेहि अवसर खम मृग जलमीना, चित्रकूट चर अचर मरीना। कि श्री राम जी ने जो है प्रेम के वश में होकर भरत जी के मन कर्म की प्रीति और विश्वास का अपने श्रीमुख से वर्णन किया। यानी श्री राम जी के ने जो है अपने मुख से अपने भाई के प्रेम का जो है वर्णन अपने मुख से किया। तही अवसर खम कृमि जल मीनम, कि उसी समय पशु पक्षी और जल की जो मछलियाँ हैं सभी चित्रकूट चर अचर मलिना, सभी जो जीव थे वो चित्रकूट के जितने भी जीव थे सभी उदास हो गए।
विबुध बिलोकी दशा रघुवर की, बरसई सुमन कही गति घर घर की। प्रभु प्रणाम करे दिन भरोसो, चले मुदित मन डर न खरोसो। कि श्री रघुनाथ की बिलो विबुध बिलोकी दशा रघुवर की, रघुवर की दशा को देख कर देवताओं ने जो है उन पर फूल बरसा कर अपने अपने घर की दशा जो है उनसे कही, अपना अपना दुख जो है उनको सुनाया। प्रभु प्रणाम करे दिन भरोसो, और प्रभु को प्रणाम करके उनको भरोसा दिलाया। चले मुदित मन डर न खरोसो, कि सभी जो है वे सब प्रसन्न होकर चले और मन में जो है फिर उनके ज़रा भी डर नहीं रहा। तो यहाँ पर जो है अयोध्या कांड का जो अंतिम पद था वो समाप्त तो होता है, जहाँ पर आपको भरत जी की विदाई में जितने दोहे थे वो आपको पढ़ने थे। तो ये आपका ख़त्म होता है और इसके बाद जो है हमारा किष्किंधा कांड जो है अब शुरू होगा। तो चलिए यहाँ तक हमारा ख़त्म हो चुका है। आगे मैं अगला वीडियो में आगे के टॉपिक शुरू करूँगी। तो ये सब टॉपिक आपको कैसे लग रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कोई त्रुटि हो तो वह भी अवश्य बताइएगा। धन्यवाद।